ये दो चैप्टर हैं, एक अनुपात है, दूसरा समानुपात है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन अनुपात को पढ़ेंगे, उसके बाद समानुपात को पढ़ेंगे, दोनों अलग अलग टॉपिक हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अनुपात को पढ़ेंगे, समानुपात से भी सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार का चिन्ह आपने देखा होगा, रीजनिंग में भी आपने देखा होगा, तो वो समानुपात वाला चिन्ह होता है, उसमें से भी सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है ना, उसको बाद में लेंगे। और ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से सवाल हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में पूछे जाते हैं। और दूसरी बात, इस टॉपिक को पढ़ने का मतलब यह है कि रेशियो पढ़ेंगे, उसके बाद मिश्रण पढ़ेंगे, उसके बाद आयु वाला चैप्टर पढ़ेंगे, उसके बाद आप पार्टनरशिप अपन पढ़ेंगे, ठीक है ना। ये सारे के सारे चार पांच छह जो टॉपिक हैं एक साथ चलेंगे, क्योंकि ये एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इन सब में रेशियो का प्रयोग से ही सारे सवाल बनते हैं, ठीक है। चलिए, तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा, ध्यान देना, आराम से बेसिक्स को भी समझते हुए चलना, और जिनको आता है थोड़ा सा शांति बनाए रखना, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं ए अनुपात बी दो अनुपात तीन है, और आपके पास में ए प्लस बी और आपके पास में ए प्लस बी एक हजार रुपए हैं। बात को ध्यान से समझना, अगर आपके पास में एक हजार रुपए हैं और ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन है, और आपसे पूछा जाए कि ए को कितने रुपए मिलेंगे और बी को कितने रुपए मिलेंगे, एक हजार रुपए को मुझे ए और बी में बांटना है, तो ए को कितना रुपए मिलेगा और बी को कितना पैसा मिलेगा। हाँ देखो, बांटने के दो तरीके होते हैं, दोनों ही मैं आपको सिखा देता हूं। पहला तरीका यह होता है कि दो और तीन, यहां से कुल मेरे को कितना देके रखा है, एक हजार देके रखा है, और यहां से टोटल कितना है, पांच है, तो यहां से टोटल निकाल लूंगा, दो प्लस तीन मेरे को कितना मिलेगा, पांच मिलेगा। मतलब यहां से मैंने कुल निकाला तो कितना आ गया, पांच आ गया। लेकिन सवाल में कुल कितना देके रखा था, एक हजार देके रखा था। यहां से कुल निकाला तो पांच आ गया, सवाल में कुल मेरे को एक हजार रुपए देके रखे थे, तो पांच इकाई का मान एक हजार है, तो एक इकाई का मान देखो कैसे निकालूंगा, एक हजार में किसका भाग दूंगा, पांच का भाग दूंगा।
कितना आ गया? 200 आ गया। अब एक इकाई का मान मेरे पास आ गया तो अब मैं किसी की भी वैल्यू निकाल सकता हूं। अगर एक इकाई का मान मेरे पास आ जाता है तो मैं किसी की भी वैल्यू निकाल सकता हूं। जैसे मुझे दो इकाई का मान निकालना है, जैसे मुझे इस दो का मान निकालना है, तो इस दो की गुणा मैं किससे कर दूंगा? एक इकाई के मान से कर दूंगा। एक इकाई का मान 200 है, आप ऐसे समझो कि एक संतरा 200 का आता है तो पांच दो संतरे कितने के आएंगे? 400 के आएंगे। अगर एक संतरा 200 का आता है तो तीन संतरे कितने के आएंगे? 600 के आएंगे। वही वाला कॉन्सेप्ट है। जैसे एक इकाई का मान 200 है तो दो इकाई का मान निकालना हो तो किससे गुणा करूंगा? 200 से गुणा करूंगा। तो यहां पर कितना आ गया? 400 आ गया। अगर मुझे तीन इकाई का मान निकालना है तो भी 200 से गुणा करूंगा, मतलब एक इकाई के मान से गुणा करूंगा तो कितना आ गया? 600 आ गया। तो यहां से ए को 400 रुपए मिलेंगे और बी को कितने मिलेंगे? 600 रुपए मिलेंगे। एक तरीका तो ये होता है बांटने का, दूसरा तरीका मेरा क्या होता है पैसे बांटने का, ठीक है। जैसे मान लो ए को कितना मिलेगा और बी को कितना मिलेगा। देखो यहां से ए का अनुपात, ए और बी का अनुपात कितना कितना था? दो और तीन था, ठीक है। मुझे एक हजार रुपए बांटना था तो ए को कितना मिलेगा? देखो ए को कितना मिल रहा था? दो मिल रहा था, लेकिन कितने में से? पांच में से। टोटल यहां पर देखना, टोटल यहां पर देखोगे तो तीन प्लस दो कितना हो जाएगा? पांच हो जाएगा। ए को दो मिल रहा था कितने में से? टोटल पांच में से। और पैसा कितना बांटना था? एक हजार बांटना था, तो एक हजार से गुणा कर दो। देखो ये इसको काटेगा दो सौ बार, दो सौ इंटू चार कितना हो जाएगा? चार सौ। ऐसे ही बी का निकाल लो। देखो बी को कितना मिल रहा था? तीन मिल रहा था, लेकिन कितने में से? पांच में से। मुझे पैसा डिवाइड करना था एक हजार रुपए, तो पांच इसको काटेगा दो सौ, तो कितना हो जाएगा? छह सौ रुपये हो जाएगा। तो एक तरीका ये होता है, दूसरा तरीका ये होता है। मैं आपको बोलूंगा कि ये वाला तरीका ज्यादा बेस्ट है, ठीक है ना। टोटल आपके पास में सत्ताईस हजार रुपए हैं। टोटल आपके पास में सत्ताईस हजार रुपए हैं। आपको ए बी सी के बीच में इन सत्ताईस हजार को बांटना है। ए को कितना मिलेगा, बी को कितना मिलेगा और सी को कितना मिलेगा। निकालिए, सभी निकालिए।
हो गया क्या? देखो चीजों को बढ़िया ध्यान से समझते हुए चलना, फिर जब बड़े सवाल आएंगे ना, थोड़े से अच्छे सवाल आएंगे, तो इन चीजों को मैं फिर बाद में इतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है ना। फिर आप बाद में यह मत बोलना कि क्योंकि सवाल ये अभी छोटे हैं, ठीक है ना, अभी बेसिक बिल्कुल बिल्कुल बेसिक चल रहा है, लेकिन फिर सवाल क्या है ना, थोड़े बड़े बड़े सवाल आएंगे, तो जो बड़े सवाल आते हैं ना उनमें कुछ भी नहीं होता, ये जो बेसिक्स होते हैं ना इन्हीं को दो तीन सवालों को मिक्स कर देता है बस, ठीक है। तो यहां से देखिए, यहां से आप लोग देखोगे सत्ताईस हजार को मुझे दो अनुपात तीन अनुपात चार में डिवाइड करना है। तो मैंने आपको कैसे बताया, यहां से कुल निकालिए, यहां से चाहे तीन अनुपात हो चाहे यहां पर चार अनुपात हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, नियम वही आ, काम करेगा। यहां से मैंने कुल निकाला तो कितना हो गया, नौ हो गया। और सवाल में कुल कितना देके रखा था, सत्ताईस हजार देके रखा था। तो एक इकाई का मान कितना हो जाएगा, तीन हजार हो जाएगा। नौ इकाई का मान सत्ताईस हजार है, तो एक इकाई का मान कैसे निकालूंगा, सत्ताईस हजार में नौ का भाग दूंगा तो कितना आ जाएगा, तीन हजार आ जाएगा। अगर एक इकाई का मान तीन हजार आ गया, अगर आपको इस चार इकाई का मान निकालना है तो एक इकाई के मान से गुणा कर दो, कितना आ जाएगा, बारह हजार आ जाएगा। अगर आपको इस दो इकाई का मान निकालना है तो किससे गुणा कर दो, तीन हजार से गुणा कर दो तो कितना आ जाएगा, छह हजार आ जाएगा। अगर आपको इस तीन इकाई का मान निकालना है तो किससे गुणा कर दो, तीन हजार से गुणा कर दो। मतलब सभी को एक इकाई के मान से गुणा करना है, कितना आ जाएगा, नौ हजार आ जाएगा। बात समझ में आ गई? किसी को डाउट है क्या? किसी को डाउट नहीं हो तो आगे बढ़े, ठीक है। अब देखिए, एक तो हो गया कि पैसे कैसे बांटे जाते हैं, जब अपने सिक्के वाले सवाल आएंगे है ना, तो ये वाला कॉन्सेप्ट वहां पर काम आएगा। और जो भी पैसा अपन को बांटना है, जैसे पार्टनरशिप वाला चैप्टर अपन पढ़ेंगे तो ये वाला कॉन्सेप्ट अपने अपने को काम आएगा वहां पर। तो पैसे कैसे डिवाइड करना है समझ में आ गया, ठीक है। हाँ, अब देखो दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है जो कि मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं कि अगर ए अनुपात बी आपको तीन अनुपात चार दिया हुआ है और बी अनुपात सी अगर आपको दो अनुपात पांच दिया हुआ है और आपसे पूछ लिया कि ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा, हाँ, अगर ए अनुपात बी तीन अनुपात चार है, बी अनुपात सी दो अनुपात पांच है, आपसे पूछ लिया कि ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा, ठीक है। तो यहां पर देखो कितना भी बड़ा अनुपात आ जाए, कितनी भी बड़ी संख्या आ जाए, करने का तरीका देखो वही रहेगा, ध्यान से समझना। देखो यहां पर पहली लाइन में क्या लिखना है, ए और बी का अनुपात लिखना है। ए और बी का अनुपात कितना दिया है, तीन और चार दिया है, ठीक है। तो ए के नीचे तीन लिखना, बी के नीचे चार लिखना। देखो ए के नीचे तीन लिखो, तीन, और बी के नीचे क्या लिखोगे, चार लिखोगे। ये अपना पहली लाइन का काम हो गया खत्म। अब देखो दूसरी लाइन में दूसरा अनुपात लिखना है, मतलब एक लाइन में एक ही अनुपात आपको लिखना है। जैसे इस पहली लाइन में ये वाला अनुपात लिख लिया, अब लाइन चेंज करो, ठीक है। अब देखो दो अनुपात पांच, बी और सी का है दो अनुपात पांच, तो बी के नीचे दो लिखो और सी के नीचे पांच लिखो। देखो बी के नीचे मैंने दो लिखा और सी के नीचे कितना लिख लूंगा, पांच लिख लूंगा। अब देखो करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि चार को पांच से गुणा कर लिया बीस आ गया, चार को दो से गुणा कर लिया आठ आ गया, तीन को दो से गुणा कर लिया छह आ गया ना, हो सकता है, कर सकते हो। लेकिन कल को फिर अनुपात मान लो ये ये बी सी और डी आ गया तो उसके लिए अलग नियम बन जाएगा, डी और ई आ गया तो उसके लिए अलग नियम बन जाएगा, ठीक है ना। और ये नियम आप परीक्षा आते आते भूल जाते हो। तो सबसे अच्छा तरीका यह है कि यहाँ पर देखो सी के नीचे एक खाली जगह आपको दिखाई दे रही होगी और यहाँ पर भी एक खाली जगह आपको दिखाई दे रही होगी, इसके अलावा कोई सी भी खाली जगह नहीं है। अब ऐसा मत बोलना कि ये सर ये खाली जगह है, ये खाली जगह नहीं है। ए के नीचे देखो, बी के जस्ट नीचे देखो, सी के जस्ट नीचे देखो, ठीक है ना। तो यहां पर खाली जगह थी, इस खाली जगह के देखो बगल में कौन बैठा हुआ है, चार बैठा हुआ है, तो यहां पर चार भर लूंगा। इस खाली जगह के बगल में कौन है, दो है, तो यहां पर क्या भर लूंगा, दो भर लूंगा, ठीक है। एक बार अपनी खाली जगह भर गई, उसके बाद सीधा सीधा गुणा कर लो। चार को पांच से गुणा किया बीस, चार को दो से गुणा किया आठ, तीन को दो से गुणा किया छह, ठीक है। अगर देखो <clears throat> लास्ट में ये संख्या अगर किसी से कटती है तो आप लोग काट देना। जैसे छह, आठ और बीस, क्या किसी कॉमन संख्या से कट रही है क्या? दो से कट रही है तो काट देना। तीन बार काटा, चार बार काटा, दस बार काटा, ठीक है। तो यहां से मेरा अनुपात कितना आ गया, तीन अनुपात चार अनुपात दस आ गया। बात समझ में आ रही है? अनुपात का मतलब यह होता है कि काटने के बाद में जितना आप उनको काट सको काट दो। तो यहां से मेरा अनुपात आ गया तीन अनुपात चार अनुपात दस आ गया, ठीक है।
करिए इसको, करिए। कितना आ रहा है? तीस पंद्रह नौ, बीस पंद्रह नौ, कितना आ रहा है? ठीक है, चलिए देखते हैं। देखो यहां पर मैंने देखा तो ए और बी का अनुपात मुझे लिखना है। अब देखो ए के नीचे ए का मान लिखना है, बी के नीचे बी का मान लिखना है। तो ए बराबर कितना था? चार था, और बी बराबर कितना था? तीन था। एक अनुपात का काम हो गया खत्म। अब लाइन चेंज करो, लाइन चेंज करूंगा तो बी के नीचे बी लिखना है, सी के नीचे सी लिखना है। तो देखो बी का मान कितना था? पांच था। बात समझ में आ रही है? यहां पर आपको ये उल्टा करके भी दे सकता है, लेकिन आपको तो बी के नीचे बी लिखना है और सी के नीचे सी लिखना है। जैसे यहां पर बी के बी के नीचे कितना था? पांच था, तो यहां पर पांच लिखोगे, और सी के नीचे कितना था? तीन था, तो यहां पर तीन लिखोगे। देखो यहां पर खाली जगह है और यहां पर खाली जगह है। इस खाली जगह के बगल में तीन है और इस खाली जगह के बगल में पांच है। तीन को तीन से गुणा किया नौ आ गया, तीन को पांच से गुणा किया पंद्रह आ गया, चार को पांच से गुणा किया बीस आ गया। क्या ये संख्या किसी एक संख्या से कट रही है क्या? नहीं कट रही, तो मेरा उत्तर कितना हो जाएगा? बीस, पंद्रह और नौ हो जाएगा। सभी का ये है था, किसी का गलत तो नहीं है था, ये मैंने उल्टा लिख दिया था। ठीक है। वैसे ये बातें मैं आपको बहुत पहले भी बता चुका हूं। ये बातें मैं जब भी कोई बैच शुरू होता है तो मैं तब भी बताता हूं, ठीक है ना, क्योंकि ये लगभग हर चैप्टर में प्रयोग होता है।
कितना आ रहा है? चार छः चार छः चार तीन। आ गया क्या? ठीक है। तो देखो यहां से देखते हैं, कितना भी बड़ा अनुपात आ जाए लेकिन करने का तरीका वही रहेगा। पहली लाइन देखो यहां पर कितनी लाइन बनेगी, क्योंकि यहां पर एक अनुपात ये देके रखा है, दूसरा अनुपात ये देके रखा है, तीसरा अनुपात ये देके रखा है, तो मेरी यहां पर तीन लाइनें बनेगी। अगर दो अनुपात देके रखा हो तो दो लाइन बनेगी, तीन अनुपात देके रखा हो तो तीन लाइन बनेगी। ठीक है, देखो पहली लाइन में क्या लिखना है, ए और बी का अनुपात लिखना है। तो ए के नीचे दो है तो दो लिखो, बी के नीचे तीन है तो तीन लिखो। पहली लाइन का काम हो गया खत्म। अब दूसरी लाइन में चलो, दूसरी लाइन में बी और सी का अनुपात लिखना है, तो बी के नीचे तीन है तो तीन लिखो, सी के नीचे दो है तो दो लिखो। दूसरी लाइन का काम हो गया खत्म। देखो तीसरी लाइन में चलो, तीसरी लाइन में चलोगे तो सी के नीचे चार है, डी के नीचे तीन है, तो सी के नीचे चार लिखो और डी के नीचे कितना लिखो, तीन लिखो। अब यहां पर देखो खाली जगह कौन कौन सी है, ध्यान से भरना। देखो यहां पर ए है, ए के नीचे कौन कौन सी खाली जगह है, देखो एक तो ये है और एक ये है। बी के नीचे कौन कौन सी खाली जगह है, देखो ये वाली है। सी के नीचे देखो चार और दो तो भरा हुआ है, यहां वाली जगह खाली है। देखो डी के नीचे कौन कौन सी है, एक तो मेरी ये है, एक मेरी ये है। बात समझ में आ रही है? ये मेरी खाली जगह थी जो जहां पर मैंने डिब्बे बना दिए। ठीक है, अब देखो खाली जगह को भरने का तरीका वही रहेगा। इसके बगल में कौन है, तीन है, यहां पर तीन भर दिया। इसके बगल में कौन है, देखो तीन है, तीन भर दिया। इसके बगल में कौन है, दो है। इसके बगल में कौन है, चार है। इसके बगल में कौन है, चार है। इसके बगल में कौन है, तीन है। ठीक है, अब सीधा सीधा गुणा कर दो, तीन इंटू दो छह, छह इंटू तीन अठारह, तीन इंटू दो छह, छह इंटू चार चौबीस, तीन इंटू तीन नौ, नौ इंटू चार छत्तीस, दो इंटू तीन छह, छह इंटू चार चौबीस। अब देखो ये मेरी संख्या आई, क्या ये मेरी संख्या किसी एक संख्या से कट रही है क्या? छह से कट रही है तो काट दो। कितनी बार कटेगी, चार बार। कितनी बार कटेगी, छह बार, चार बार, तीन बार। तो मेरा अनुपात कितना हो गया, चार छह चार तीन। समझ में आ गया? ठीक है, किसी को डाउट हो तो पूछ लो, किसी को डाउट हो तो पूछो। चलिए, ये बातें वैसे मैं बता बता चुका हूं आपको पहले भी, तो डाउट नहीं होना चाहिए। एक और कर लो, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे।
ये जो नंबर आपको दिए जाते हैं ना, ये बहुत बड़े नंबर नहीं दिए जाएंगे, ये छोटे छोटे नंबर ही दिए जाएंगे, एक दो तीन चार पांच में से, ठीक है ना। हो गया, चलिए देखते हैं। तो यहां पर मैंने देखो तीन अनुपात हैं, एक दो तीन, तो कितनी लाइन बनेगी? तीन लाइन बनेगी। पहली लाइन में देखो ए और बी का अनुपात लिखो, तो ए के नीचे चार है तो चार लिखना, बी के नीचे तीन है तो तीन लिखना। अब यहां पर आपको बी अनुपात ए भी दिया जा सकता है, कल को आपको बी अनुपात ए दे दे, ठीक है ना। अगर कल को आपको बी अनुपात ए दे दे तो आपको ध्यान रखना है ए के नीचे ए को ही लिखना है और बी के नीचे बी को ही लिखना है। तो ए के नीचे तीन आएगा, बी के नीचे फिर चार आएगा। बात समझ में आ रही है? तो कहने का मतलब यह है कि ए के नीचे ए को ही लिखना है और बी के नीचे बी को ही लिखना है। पहली लाइन का काम हो गया खत्म। दूसरी लाइन में चलो, दूसरी लाइन में चलूंगा तो बी और सी का लिखो, बी के नीचे बी लिखना, सी के नीचे सी लिखना। देखो बी बराबर तीन था तो तीन लिखा, सी बराबर दो था तो दो लिखा। दूसरी लाइन का काम हो गया खत्म। तीसरी लाइन में चलते हैं। देखो सी के नीचे पांच है तो सी के नीचे पांच लिखो, डी के नीचे चार है तो डी के नीचे चार लिखो। देखो खाली जगह भरते टाइम पर ध्यान रखना, इधर कहीं बीच में मत भर लेना, ठीक है ना। देखो यहां से ऐसे स्टार्ट करो, ऐसे स्टार्ट करोगे, देखो जो भी जहां जहां पर भी तीर है ना वहां वहां वाले नंबर आपको भरना है। जैसे यहां पर, यहां पर तीर था तो ए के नीचे चार मेरा भरा हुआ था, लेकिन यहां पर भी तीर था तो यहां वाला नंबर गायब था, यहां पर भी तीर था तो यहां वाला नंबर भी गायब है, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं बी के नीचे देखूंगा तो बी के नीचे देखो ये पहली लाइन तीर के सामने वाला भरा हुआ है, यहां पर तीर के सामने वाला भरा हुआ है, देखो बी के नीचे, लेकिन ये तीर के सामने वाला खाली है।
देखो यहां पर सी के नीचे देखा पांच दो भरा हुआ है, यहां पर खाली जगह है। इसमें देखो, इसमें आप लोग देखोगे तो यहां वाली खाली जगह है, यहां वाली खाली जगह है। बात समझ में आ गई? ठीक है। अब खाली जगह के बगल में जो भी बैठा हुआ है, जैसे यहाँ आपके बगल में तीन बैठा है तो तीन भर लो, इसके बगल में तीन है तो तीन भर लो, इसके बगल में कौन है, दो है तो दो भर लो, इसके बगल में कौन था, पांच था तो पांच भर लो, इसके बगल में देखो पांच है पांच भर लो, इसके बगल में तीन है तो तीन भर लो। सीधे सीधे गुणा करो, तीन इंटू दो छह, छह इंटू चार चौबीस, तीन इंटू दो छह, छह इंटू पांच तीस, तीन इंटू तीन नौ, नौ इंटू पांच पैंतालीस, चार इंटू तीन बारह, बारह इंटू पांच साठ। क्या ये किसी संख्या से कट रहे हैं क्या? किसी संख्या से कट रहे हैं क्या? तीन से कट रहा होगा, तीन से काट दो इसको, तीन से काटोगे बीस बार, तीन से काटोगे पंद्रह बार, तीन से काटोगे दस बार, तीन से काटोगे आठ बार। तो मेरा उत्तर क्या हो जाएगा? बीस अनुपात पंद्रह अनुपात दस अनुपात आठ हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? ऐसे भी सवाल आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, डायरेक्ट अनुपात दे देता है और आपसे लास्ट में एबीसीडी का अनुपात पूछ लेता है। चलिए अब देखो थोड़ा सा आगे बढ़े, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो जैसे मेरे पास में पांच ए बराबर में छह बी बराबर में तीन सी आ गया। ठीक है, आपसे पूछ लिया कि ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा। आपको दिया है पांच ए बराबर छह बी बराबर तीन सी, आपसे पूछ लिया कि एबीसी का अनुपात क्या होगा, कितना होगा? छह पांच दस। चलिए तो देखो कैसे करना है। देखो ये सवाल आपके पेपर में डायरेक्ट भी पूछा जाता है, ठीक है ना, और अपन ने टाइम एंड वर्क पढ़ा होगा तब इसको बताया होगा मैंने। पांच आदमी, छह औरतें, तीन बच्चे किसी कार्य को दस दिन में करते हैं, ऐसा मैंने आपको बताया होगा वहां पर, ठीक है। तो देखो ए का मान कैसे निकालना है, ए का मान कैसे निकालना है बहुत आसान है। देखो टाइप समझना, पैटर्न समझना, इसके बराबर में फिर से कुछ भी आ सकता है। बात समझ में आ रही है? मतलब टाइप समझना, पैटर्न समझना, आगे संख्या और भी मल्टीप्लाई हो सकती है।
ठीक है, लेकिन देखो करने का तरीका यही रहेगा। अगर मुझे ए का मान निकालना है तो देखो कैसे निकलेगा, इस ए वाले को छुपा लो, देखो क्या क्या बचा, छह और तीन बचा। ए का मान निकालना है तो जिसका मान निकालना है उसको छुपा लो। क्या क्या बचा, छह इंटू तीन बचा, कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। देखो मुझे बी का मान निकालना है तो जिसका मान निकालना होता है उसको छुपा लो। बी का निकालना है तो बी को छुपा लो। देखो क्या क्या बचा, तीन और पांच बचा, आपस में गुणा करो कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। जैसे मुझे सी का मान निकालना है तो सी को छुपा लो। देखो क्या क्या बचा, पांच और छह बचा, कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो ए अनुपात बी अनुपात सी इतना आ गया। क्या ये किसी संख्या से कट रहे हैं क्या? कट रहे हैं, तीन से काट दो, छह बार कटेगा, पांच बार कटेगा, दस बार कटेगा। तो मेरा जो उत्तर है वो कितना आ जाएगा, छह अनुपात पांच अनुपात दस आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये सवाल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में डायरेक्ट भी पूछा जाता है और इनडायरेक्ट भी पूछा जाता है, दोनों ही तरीके से काम आता है। ठीक है, तो इसमें मैं लिख देता हूं ताकि आपको पता रहे। ठीक है, अब एक और सवाल दे रहा हूं, उसको करना, फिर अगले टाइप पर आगे बढ़ेंगे। आपको दिया है कि दो ए बराबर तीन बी बराबर चार सी बराबर पांच डी, आपको ए बी सी डी का अनुपात निकालना है। तीस बीस पंद्रह बारह हो गया क्या? ठीक है, इधर से हो गया।
चलिए अब देखो आपने कर लिया होगा, अच्छी बात है। जैसे ए का मान निकालना है तो ए वाले को छुपा दो और इन तीनों को गुणा करो। बी का मान निकालना है तो बी वाले को छुपा दो और जो बचा है उनको गुणा करो। बात समझ में आ रही है, आपने कर लिया होगा। लेकिन देखो ए का मान निकालना है तो ए वाले को छुपा लो। मुझे किस किस को गुणा करना है, तीन चार इंटू पांच। तो यहां पर देखो तीन इंटू चार इंटू पांच। अगर मान लो कल को आपको ऐसा भी आ जाए, कल को आपको ऐसा भी आ जाए, तो आपको पूरे को गुणा मत करना, आप इस प्रकार से लिखना, क्योंकि अपन अनुपात ही तो निकालना है ना, लास्ट में काट देंगे। ठीक है, तो यहां से देखो ए का मान ये हो गया अनुपात। देखो बी का कैसे निकलेगा, बी वाले को छुपा लो, देखो क्या क्या बचा, पांच चार और दो, तो यहां पर पांच चार और दो। जैसे मुझे सी का निकालना है तो सी वाले को छुपा लो, क्या क्या बचा, पांच तीन और दो, पांच तीन और दो। जैसे मुझे डी का निकालना है तो डी वाले को छुपा लो, क्या क्या बचा, दो तीन और चार बचा, दो तीन और चार बचा। ये तो मेरे आसान नंबर थे, ठीक है ना, ये तो मेरे नंबर आसान थे, आप आसानी से मल्टीप्लाई भी कर सकते थे। लेकिन कल को हो सके यहां पर थोड़े बड़े नंबर आ जाए और आपको पांच डी के बराबर सिक्स ई भी दे दे, बराबर में सेवन एफ भी दे दे, ठीक है ना, इस प्रकार का बड़ा नंबर आ जाए तो आप इस प्रकार से लिख लेना और फिर यहां से काटना स्टार्ट करना। आप लोग काटोगे क्या, देखो सब मतलब काटना स्टार्ट करो, आप लोग काटोगे, देखो दो से काटा दो बार, ये दो मेरा कट जाएगा, ये दो मेरा कट जाएगा, ये दो मेरा कट जाएगा। और भी कुछ कट रहे हैं क्या, और कुछ कट रहे हैं क्या, नहीं कट रहा। तो यहां से तीन इंटू दो छह, छह इंटू पांच कितना हो जाएगा तीस, चार इंटू पांच कितना हो जाएगा बीस, पांच इंटू तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, चार इंटू तीन कितना हो जाएगा बारह। तो मेरा उत्तर कितना आ गया तीस, बीस, पंद्रह और बारह आ गया। आप डायरेक्ट भी गुणा कर सकते थे तो भी उत्तर यही आएगा, लेकिन कल को अगर आपके पास में इस प्रकार की और भी संख्या आ जाए, सेवन ई आ जाए, आठ एफ आ जाए, तो मैं आपसे ये बोलना चाह रहा हूं कि इस प्रकार से लिख लेना और जो जो भी कट रहा हो ना उसको काट देना, ठीक है। वैसे इतना बड़ा नहीं आता आपके पेपर में, ज्यादा से ज्यादा ए बी सी डी इतना ही पूछा जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ये वाला टाइप, ठीक है। किसी को डाउट हो तो पूछ लो। चलिए आपको निकालना है ए, बी और सी।
कितना आ रहा है? दो चार तीन। ठीक है, देखो ध्यान देना, एक टाइप तो अपन ने ये पढ़ा जिसमें ये जो नंबर थे ए के बगल में बैठा था, बी के बगल में बैठा था, सी के बगल में बैठा था, डी के बगल में बैठा था। एक तो टाइप अपन ने ये पढ़ा जिसमें संख्याएं मेरी बगल बगल में बैठी हुई थी, लेकिन जो अगला टाइप अपन ने पढ़ा इसमें संख्या कहां पर बैठी हुई है? नीचे बैठी हुई है। तो यहां पर संख्या मेरी नीचे बैठी रहेगी। अगर संख्या मेरी नीचे है, अगर संख्या मेरी नीचे है तो देखो बहुत आसान होता है, कैसे निकालना है। ए का मान वही हो जाता है, ए का मान मेरा दस हो जाएगा, बी का मान मेरा बीस हो जाएगा और सी का मान कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा। तो यहां पर देखो पांच से काटा कितने बार कटेगा? दो बार कटेगा। पांच से काटा कितने बार कटेगा? चार बार कटेगा। पांच से काटा तीन बार कटेगा। तो मेरा अनुपात कितना हो गया? दो अनुपात चार अनुपात तीन हो गया। कहने का मतलब यह है कि जब भी इस प्रकार का पैटर्न आपको दिखाई दे तो मेरी संख्या वही हो जाती है। हाँ पीछे बातें क्यों कर रहे हो, फिर कुछ छूट जाएगा ना, कुछ छूट जाएगा तो बाद में फिर बोलोगे कि समझ में नहीं आया। चलिए, तो ए बी सी डी का अनुपात मुझे निकालना है। तो देखो मेरा जब भी इस प्रकार का पैटर्न आएगा कि संख्याएं मेरी नीचे बैठी हुई है तो मेरा उत्तर क्या हो जाता है? वही संख्या हो जाती है। जैसे ए का मान मेरा नौ हो जाएगा, बी का मान मेरा सात हो जाएगा, सी का मान मेरा चार हो जाएगा और डी का मान कितना हो जाएगा? पांच हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये बातें आपको पहले से भी पता होगी, है ना, कोई ये बहुत ज्यादा विशेष बातें मैं नहीं बता रहा, ये बातें पहले से भी आपको पता होगी। चलिए ठीक है, जैसे आपको ए अनुपात बी अनुपात सी दिया हुआ है और आपसे पूछ लिया कि ए बी और सी का मान क्या होगा, ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा। अगर आपको दिया हुआ है ए बी सी का अनुपात दिया है दो बटा तीन, चार बटा पांच, तीन बटा चार, और आपसे पूछ लिया कि ए बी सी का अनुपात क्या होगा, कितना हो जाएगा? छह तीन चार। चलिए देखते हैं। हाँ ध्यान दो, पहले सीख लो, उसके बाद एक सवाल मैं आपको दूंगा, ठीक है। जब भी इस प्रकार का अनुपात आए और आपको एक छोटा छोटा नंबर निकालना रहे, क्योंकि आपके पेपर में जो भी ऑप्शन होंगे इस प्रकार से ऑप्शन होंगे, बात समझ में आ रही है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से होंगे, मतलब सिंगल सिंगल नंबर आपके ऑप्शन में होंगे। तो देखो कैसे निकालना है, बहुत आसान है, ठीक है। सवाल तो समझ में आ गया ना, ठीक है। तो देखो यहां पर जो नीचे संख्या है, नीचे कौन कौन सी संख्या है? तीन है, पांच है और चार है। नीचे कौन कौन सी संख्या है? तीन है, पांच है और चार है। तो जो भी संख्या है ना, सब में तीन, पांच और चार का गुणा कर दो। जैसे दो बटा तीन था, जैसे दो बटा तीन था, मैं किससे गुणा कर दूंगा? तीन, पांच और चार से गुणा कर दूंगा। बात समझ में आ रही है? मतलब नीचे वाली संख्या को देखो, तीन गुणा पांच गुणा चार, तो नीचे वाली संख्या को क्या कर दो, इस संख्या में गुणा कर दो। जैसे दो बटा तीन की गुणा किससे कर दो? तीन गुणा पांच गुणा चार से कर दो, ठीक है। तो यहां पर आप लोग देखोगे तो यहां से देखो तीन से तो मेरा तीन कट गया, पांच इंटू चार इंटू दो बचा, पांच इंटू चार कितना हो जाएगा? बीस, बीस इंटू दो कितना हो जाएगा? चालीस। तो ए का मान कितना आ गया? चालीस आ गया। ऐसे ही देखो बी का निकालो, ऐसे ही आप लोग बी का निकालोगे तो इसको गुणा किससे करना है? तीन, पांच और चार से गुणा करना है। मतलब नीचे वाली संख्या से गुणा कर दो प्रत्येक संख्या को। जैसे पांच से मेरा पांच कट गया तो चार इंटू तीन बारह, बारह इंटू चार कितना हो जाएगा? अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। तो बी का मान आ गया अड़तालीस। ऐसे ही मुझे सी का मान निकालना है तो किससे गुणा कर दो? तीन पांच चार, तीन पांच और चार। तो यहां से देखो चार से मेरा चार कट गया तो तीन इंटू तीन नौ, नौ इंटू पांच कितना हो जाएगा? पैंतालीस हो जाएगा। तो मेरा एबीसी का अनुपात कितना हो गया? चालीस, अड़तालीस और पैंतालीस हो गया। क्या बोल रहे हो? हाँ, नीचे वाले का एलसीएम ही लिया है मैंने एक तरीके से, वो एलसीएम ही है, ठीक है ना। हाँ, नीचे वाले का एलसीएम ही है, लेकिन ये बातें एलसीएम से गुणा कर दो, ये बहुत सारों के ऊपर से चली जाती है, ठीक है ना। तो सबसे आसान तरीका यह है कि तीन पांच चार, नीचे तीन पांच चार है तो आप तीन पांच चार की गुणा कर दो हर जगह। तो देखो चार से मेरा चार कट गया, पांच से मेरा पांच कट गया, तीन से मेरा तीन कट गया। तो यहां पर क्या क्या बचा है? पांच इंटू चार इंटू दो बचा है जो कि चालीस होगा। यहां पर क्या क्या बचा है? चार इंटू तीन इंटू चार होगा जो कि अड़तालीस होगा। यहां पर क्या बचा है? तीन इंटू तीन इंटू पांच होगा जो कि मेरा पैंतालीस होगा। समझ में आया? एक सवाल देता हूं, उसको करना।
कितना आ रहा है? हो गया, ठीक है। चलिए, तो जब भी इस प्रकार का आएगा अपन को क्या करना है, नीचे वाली संख्या को देखना है, ठीक है ना। नीचे से कौन सी कौन सी संख्या है, पांच, तीन और छह है, तो एक साथ गुणा मत करना क्योंकि नीचे से ऊपर कुछ ना कुछ कटेगा। तो पांच, तीन और छह, तो हर संख्या को पांच गुणा तीन गुणा छह से गुणा कर दो। जैसे दो बटा तीन को भी मैं पांच, तीन और छह से गुणा कर दूंगा। जैसे पांच बटा छह को भी मैं पांच, तीन और छह से गुणा कर दूंगा। बात समझ में आ गई? कौन सी संख्या से मैंने गुणा किया समझ में आ गया, नीचे वाली संख्या से मैंने गुणा कर दिया। अब देखो यहां से ये पांच से पांच कटेगा ही कटेगा मेरा, ठीक है ना। तो यहां से कितना हो गया, तीन इंटू छह अठारह, अठारह इंटू चार कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां से ये तीन से मेरा तीन कटेगा ही कटेगा, तो छह इंटू पांच तीस, तीस इंटू दो साठ। यहां से ये छह से मेरा छह कटेगा ही कटेगा, पांच इंटू तीन पंद्रह, पंद्रह इंटू पांच पिचहत्तर। क्या ये संख्या मेरी किसी संख्या से कट रही है क्या? तीन से कट रही है तो काट दो। तीन से काटूंगा कितनी बार कटेगा, छब्बीस बार कटेगा, चौबीस बार कटेगा, सॉरी तीन से काटूंगा बीस बार कटेगा, तीन से काटूंगा पच्चीस बार कटेगा। तो मेरा जो अनुपात है वो कितना आ गया, चौबीस अनुपात बीस अनुपात पच्चीस आ गया। समझ में आ गया? ठीक है। चलिए अब मैं एक पीडीएफ लगाता हूं, उस-, उसमें कुछ एसएससी वाले सवाल हैं, उनको करना आप लोग।
दिख रहे हैं क्या? चलो ये सारे एसएससी में पूछे गए सवाल हैं। यदि लड़कों और लड़कियों का अनुपात पांच अनुपात आठ है तथा कक्षा की कुल क्षमता एक सौ छप्पन है तो कक्षा में लड़कियों की संख्या ज्ञात करो, कितना जाएगा? छियानवे आ जाएगा। देखो यहां पर बॉयज, बॉयज और गर्ल्स, लड़कों और लड़कियों का अनुपात पांच अनुपात आठ दिया है और कुल आपके पास में कितना था? एक सौ छप्पन था। जैसे एक हजार रुपए अपन ने दो अनुपात तीन में डिवाइड किया था, ऐसे ही एक सौ छप्पन को पांच अनुपात आठ में डिवाइड करना है, ठीक है। तो यहां से पांच और आठ कितना हो जाएगा? तेरह, और यहां से कितना दिया हुआ है? एक सौ छप्पन, तो तेरह इकाई का मान एक सौ छप्पन, तो यहां से कितना हो जाएगा? बारह। एक इकाई का मान बारह है। तो आपसे क्या पूछा है? लड़कियों की संख्या आपसे पूछी है, मतलब गर्ल्स की संख्या आपसे पूछी है, तो आठ की गुणा किससे कर दूंगा? बारह से, तो कितना आ जाएगा? छियानवे आ जाएगा। क्या? हाँ समझ में आ गया, ठीक है ठीक है, इसको निकालिए। दो हजार दो रुपए की राशि को तीन चार छह के अनुपात में ए, बी और सी के बीच में विभाजित किया जाता है, उसमें बी का हिस्सा बताइए। छह सौ सोलह हो गया, ठीक है। तो देखो क्या करना था, दो हजार दो रुपए था, इसको मैं मुझे एबीसी में बांटना था, दो हजार दो को एबीसी में बांटना था और किस अनुपात में बांटना था? तीन चार और छह के अनुपात में बांटना था। मुझे बी का हिस्सा निकालना था, ठीक है। तो यहां से देखो कुल मैंने निकाला कितना हो गया? तेरह हो गया। तेरह बराबर सवाल में कितना दिया है? दो हजार दो दिया है, तो एक इकाई का मान कितना हो जाएगा? दो हजार दो में तेरह का भाग दूंगा, कितना हो जाएगा? एक सौ चौवन हो जाएगा। एक इकाई का मान एक सौ चौवन है, तो मेरे से बी का पूछा था, तो बी वाले की गुणा एक सौ चौवन से कर दो, कितना जाएगा? छह सौ सोलह जाएगा।
समझ में आ गया? ठीक है, इकाई का अंक का प्रयोग भी कर सकते हो गुणा करते समय, चार इंटू चार सोलह, इकाई के अंक में छह आएगा, एक ही ऑप्शन में था। ठीक है, चलिए इसको करिए। देखो ए प्लस सॉरी ए अनुपात बी है यहां पर, ए अनुपात बी तीन अनुपात दो है, ए अनुपात बी तीन अनुपात दो है और आपको निकालना है पांच ए प्लस में दो बी बटे में तीन ए, या बटा मान लो या फिर अनुपात मान लो, एक ही बात होती है। पांच ए प्लस में दो बी अनुपात तीन ए प्लस में चार बी कितना जाएगा? देखो बहुत आसान है, जब भी आपको इस प्रकार का पूछा जाए, जब भी आपको इस प्रकार का पूछा जाए तो घबराना नहीं है, क्योंकि ए और बी का मान मेरे को दिया हुआ है सवाल में। एक ए और बी का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो ए की जगह तीन रख दो और बी की जगह कितना रखोगे, दो रखोगे। जब भी इस प्रकार का सवाल आए तो घबराना नहीं है, ए की जगह तीन रख देना और बी की जगह दो रख देना। देखो ए की जगह मैं तीन रखूंगा और बी की जगह मैं दो रखूंगा, ए की जगह मैं तीन रखूंगा और बी की जगह मैं दो रखूंगा। ठीक है, तो यहां से देखो पांच को तीन से गुणा किया पंद्रह, प्लस में दो को दो से गुणा किया चार, अनुपात तीन को तीन से गुणा किया नौ, चार को दो से गुणा किया आठ। तो यहां से पंद्रह और चार मेरा उन्नीस हो गया, नौ और आठ मेरा सत्रह हो गया, तो मेरा उत्तर कितना हो जाएगा, उन्नीस अनुपात सत्रह हो जाएगा। बात समझ में आ गई? आगे बढ़ूं। ए अनुपात बी दो अनुपात तीन है, पांच ए प्लस तीन बी अनुपात छह ए माइनस दो बी का मान निकालना है। कितना आ गया? उन्नीस छह। पांच ए प्लस में तीन बी छह ए माइनस दो बी। ठीक है ना। तो जब भी इस प्रकार का सवाल आएगा घबराना नहीं है, ए का मान दो है और बी का मान कितना है, तीन है, यहां पर मान रख दो बस।
यहां पर मान रखोगे तो ए का मान दो रख दो, बी का मान तीन रख दो, ए का मान दो रख दो, बी का मान तीन रख दो, ठीक है। तो यहां से देखो ए का मान दो रखने का मतलब बावन नहीं है ये, ऐसा गलती मत करना। अगर आपने ए का मान दो रख दिया तो ये बावन नहीं कहलाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि पांच को दो से गुणा करना है। बात समझ में आ रही है? पांच को किससे गुणा करना है? दो से गुणा करना है। पांच को दो से गुणा करोगे तो दस आ जाएगा, प्लस में तीन को तीन से गुणा करोगे तो नौ आ जाएगा। छह को दो से गुणा करोगे तो मेरा बारह आ जाएगा, माइनस तीन को दो से गुणा करोगे तो मेरा छह आ जाएगा। कितना हो गया? उन्नीस। बारह में से छह गया छह, तो मेरा उत्तर कितना हो गया? उन्नीस अनुपात छह हो गया। समझ में आ गया? तो ये गलती मत करना, इसके जगह दो रख के आप सोचो कि बावन हो गया, बावन नहीं होगा, पांच को दो से गुणा करना है, ठीक है ना, क्योंकि पांच की ए के साथ में गुणा है, ये पांच की ए के साथ में गुणा है और तीन बी के साथ में गुणा है। अब देखो आप इस गलतफहमी में मत रहना कि इतने आसान सवाल नहीं पूछे जाते, ये प्री में नहीं मेंस में पूछा हुआ सवाल है दो हज़ार अठारह में, देख लो। हाँ, तो जब किस्मत अच्छी रहती है ना तो इस प्रकार के सवाल परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है ना। हाँ, और ऐसे सवालों को आपको छोड़ना नहीं है, छोड़ोगे तो फिर सब कर लेंगे लेकिन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहां से देखो ए और बी मतलब दो अनुपात तीन, बी और सी मतलब चार अनुपात पांच। यहां से क्या भरूंगा? तीन भरूंगा। यहां पर क्या भरूंगा? चार भरूंगा। तीन को पांच से गुणा किया पंद्रह, तीन को चार से गुणा किया बारह, दो को चार से गुणा किया आठ, तो मेरा उत्तर कितना हो जाएगा? आठ बारह पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, आ गए क्या सर? आ गए? पूछा हुआ सवाल है, कर लीजिए एक बार। क्या देखो ए बी पांच अनुपात आठ है, सी और बी चार अनुपात तीन है, आपसे ए बी सी का अनुपात पूछा था।
अभी तो पांच आठ छह आ रहा था। चलिए, तो इस सवाल को करवाने का मकसद यह है कि यहां पर इसको भी देखना है कि सी अनुपात बी दिया है कि बी अनुपात सी दिया है, ठीक है ना। तो देखो ए और बी, ए के नीचे पांच रखा, बी के नीचे आठ रखा। अब यहां पर बी के नीचे बी रखना है और सी के नीचे सी रखना है। तो बी के नीचे क्या रखोगे? देखो बी का मान कितना है, तीन है, और सी के नीचे सी रखोगे, सी के नीचे कितना रखोगे, चार रखोगे। तो ये गलती मत करना, ये उल्टा दे दिया जाता है बहुत बार, ठीक है ना। तो बी के नीचे बी रखना है और सी के नीचे सी रखना है। यहां पर क्या भरोगे, आठ भरोगे। यहां पर क्या भरोगे, तीन भरोगे। आठ को चार से गुणा किया बत्तीस, आठ को तीन से गुणा किया चौबीस, पांच को तीन से गुणा किया पंद्रह, ठीक है। कुछ सवाल दिखा रहा हूं, घर पे जाके प्रैक्टिस करना, ठीक है ना। कल की क्लास में कर लेंगे इनको, ठीक है। तो इन सवालों को घर पे जाके प्रैक्टिस करना। ये एसएससी में पूछे हुए सवाल हैं सारे के सारे, आपको पता चल जाएगा कि कैसे सवाल, आसान आसान सवाल भी पूछे जाते हैं, ठीक है ना। Thank you.